तो अभी स्टार्ट करते हैं हम लोग। Notepad MySQL command line client root, थोड़ा सा इसको जूम कर लेते हैं, ठीक है, या फिर बड़ा ही कर लेते हैं। चलो, हमारा database का नाम क्या था? फ्लिपकार्ट। तो यूज फ्लिपकार्ट सेमीकोलन। Database में घुस चुके हैं। हमें देखना है कि फिलहाल अभी हम लोग कौन सा database में है, तो select database parenthesis open close.
Hello
हाँ बोलिए।
सर स्क्रीन शेयर नहीं है।
स्क्रीन शेयर नहीं है,
सर स्क्रीन शेयर है, हमें तो दिख रहा है।
स्क्रीन शेयर्ड है।
विजिबल है स्क्रीन तो।
अगर दिखाई नहीं दे रहा होगा ना तो आप एक बार डिस्कनेक्ट होकर फिर से कनेक्ट हो जाइए, शायद आपके तरफ से कोई प्रॉब्लम हो। चलो ये है। तो हम लोग database कैसे बनाते थे? तो create database, database का नाम। Database में घुसते कैसे थे? यूज database का नाम। देखना हो कि हम फिलहाल कौन से database में काम कर रहे हैं तो डेटा सेलेक्ट database ऐसे। हमें देखना है कि इस database में कितना सारा टेबल्स है, तो कैसे देखते हैं? शो टेबल्स। तो एक ही टेबल है ना अकाउंट नाम का। हमें देखना है कि अकाउंट टेबल के अंदर में क्या क्या कॉलम है, उसका डेटा टाइप क्या है, कैसे देखेंगे? क्या लगता है किसी को कोई आइडिया? किसी को नहीं पता?
Sir describe table.
Describe account.
Describe table का नाम। आप डेस्क भी लिख सकते हो शॉर्ट में, ठीक है। तो ये दिखा रहा है। तो चलिए हम लोग टेबल बनाना सीख गए थे। टेबल का ये कॉलम कैसे बनाते हैं, उसका डेटा टाइप बनाते कैसे हैं, डेटा टाइप चेंज कैसे करते हैं, ये नल यस नो का मीनिंग समझ गए थे, प्राइमरी की यूनिक की कैसे बनाते हैं, डिफॉल्ट उसका वैल्यू क्या रहेगा, नल रहेगा कि हम जो देंगे वो रहेगा। चेक लगाने आप लोगों को समझा दिए थे, जैसे जेंडर में चेक लगा हुआ है ना, चेक कांस्टेंट, मेल और फीमेल ही लेगा, अदर लेगा, दूसरा और कुछ नहीं लेगा। एक्स्ट्रा में लिखा हुआ है कि ये ऑटो इंक्रीमेंट है, ये डिफॉल्ट जनरेटेड है और ये default generated on update current time stamp है, ये दिखा दिया। तो टेबल से रिलेटेड सारा काम हो चुका था, कॉलम को ऐड करना, कॉलम को डिलीट करना, कॉलम को मॉडिफाई करना, टेबल को डिलीट करना। अब है टेबल का अंदर का चीज में आते हैं हम लोग। तो हमें देखना है कि इस टेबल में क्या क्या वैल्यू है और सारा कॉलम में आईडी, नेम, जेंडर सब में। तो क्या करेंगे, सेलेक्ट स्टार, स्टार का मतलब ऑल कॉलम्स from table का नाम।
ठीक है, तो सेलेक्ट स्टार फ्रॉम अकाउंट, तो स्टार का मतलब होता है ऑल कॉलम्स। तो आप यहाँ पे कॉलम का नाम मेंशन भी कर सकते हो कि select ID comma name comma gender comma DOB comma email. तो जब सारा कॉलम्स हमें प्रिंट करना है तो हम वहाँ पे नाम क्यों लिखें, हम एस्टेरिस्क साइन दे देंगे, स्टार साइन। ठीक है, इसके बाद क्या होगा कि हमें सारा नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए, सिर्फ आईडी, नेम, ईमेल, कॉन्टैक्ट और सिटी। तो select ID comma name comma city comma email comma contact, कहाँ से, फ्रॉम अकाउंट। देखो आया ID name city email contact, सिर्फ इतना ही आ रहा है जो हम बोलेंगे। ठीक है, चलो हमारे पास एक टोटल पाँच रो है। हमें क्या चाहिए कि ID name city email contact from account, तो अकाउंट टेबल से सारा रिकॉर्ड का ID name city email contact हमें दिखाई दे रहा है, बट हमें सारा रिकॉर्ड का नहीं देखना है। हमें देखना है कि भाई इसमें जो इंसान मुंबई में रहता है हमको सिर्फ उसका डिटेल चाहिए। अच्छा यहाँ पे देखो एक चीज गलत है, यहाँ भी आरती राउत मुंबई, आरती राउत मुंबई, जबकि आरती है अनीशा है, यहाँ तो अनीशा करना था ना। चलो एक बार देखते हैं पूरा detail, select star from account. तो यहाँ जो आईडी फोर है ना, इसका नाम गलत है क्योंकि ये तो अनीशा था। ठीक है, तो ये नाम गलत है। सही कैसे करेंगे, किसी को भी कोई आइडिया, अगर प्रैक्टिस किए होगा तो पता जरूर होगा। बोलो, आईडी जिसका फोर है उसका नाम चेंज करना है हमको, गलत नाम है।
Update.
Update,
Update.
Update,
Update.
Update के बाद
Update account.
Account.
अकाउंट, उसके बाद
From.
Set
At name.
Name equal to Anisha Kumari लिख दिए, सेमीकोलन।
Anisha Kumari.
अब क्या कर देगा, इस सबका नाम अनीशा कुमारी कर देगा। Update account set name equal to Anisha Kumari.
Where
हाँ, तो लास्ट में हम लोगों को वेयर क्लॉज लगाना पड़ेगा, where ID equal to four.
IT.
अब जिसका आईडी है सिर्फ उसी का करेगा ये। अब चेक करो, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम अकाउंट, अब कर देना अनीशा कुमारी, अनीशा, अब ठीक है। चलो हमको क्या करना है, तो सेलेक्ट स्टार फ्रॉम अकाउंट, ये करने से क्या होता है, सारा रिकॉर्ड का सारा कॉलम, सेलेक्ट के बाद हमेशा हम लोग कॉलम देते हैं और टेबल नेम के बाद हम लोग कंडीशन लगाते हैं। ठीक है, ये चीज याद रखना। सेलेक्ट के बाद कौन कौन सा कॉलम का वैल्यू चाहिए वो आपको देना पड़ेगा, और टेबल नेम के बाद आप कंडीशन वगैरह जो आपको लगाना है वो लगाओ।
तो चलो सेलेक्ट स्टार, हमको सारा कॉलम चाहिए। ठीक है भाई, हमें सारा कॉलम चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट हमें सारा रिकॉर्ड नहीं चाहिए, सारा कॉलम चाहिए, ID, name, gender, date of birth सब, लेकिन सारा रो नहीं चाहिए। हमको सिर्फ वही रो चाहिए जिसका सिटी मुंबई है। तो सिर्फ दो लोगों का है ना, अनीशा का और आरती का। तो लिखना वही होगा, select star from account where लगा दो, where city equal to Mumbai. तो देखो अब सबका नहीं आ रहा, अब जिसका जिसका सिटी मुंबई है सिर्फ वही आ रहा है। हम चाहते हैं कि सिर्फ मुंबई नहीं, जिसका सिटी कोलकाता हो वो दिखाओ। कोलकाता तो सिर्फ एक ही आदमी का है, तो कोलकाता नहीं, जिसका सिटी या तो कोलकाता होना चाहिए या फिर हावड़ा होना चाहिए, दोनों में से कोई एक, कोई बात नहीं है। Where city equal to Kolkata और सिटी इक्वल टू हावड़ा। देखो हावड़ा कोलकाता दोनों ही दिखा रहा है। और लगा दिए हम, दो तीन कंडीशन और लगाना है तो और लगाते जाओ, या तो कोलकाता या तो हावड़ा या तो ये या तो ये। या इसका एक और ऑप्शन है वेयर सिटी इन, याद है बताए थे, कोलकाता कॉमा हावड़ा सेमीकोलन। कुछ याद आ रहा है? ऐसा हम लोग पढ़े थे कि सिटी इन, ऐसे भी कर सकते हैं हम लोग, ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है।
यस।
और लिख देंगे नॉट इन, यहाँ इन था ना, यहाँ नॉट इन कर दो। तो हमें सारा कॉलम का वैल्यू दिखाओ उसका जिसका सिटी कोलकाता हावड़ा नहीं है। देखो मुंबई मुंबई कानपुर, नॉट इन मतलब इसमें नहीं होना चाहिए। तो कभी-कभी ऐसा हम लोग को जरूरत पड़ता है कंपनी वगैरह में जब आप लोग काम करोगे ना, अब जो बताएँगे अब थोड़ा सा आप लोग को प्रैक्टिकल समझ में आएगा कि हाँ कैसे कैसे हम लोग को ऐसा जरूरत पड़ सकता है। हमें वो सब सारा एम्प्लॉय का डिटेल चाहिए पूरा किसी कंपनी का, आईबीएम का, माइक्रोसॉफ्ट का, जिसका सिटी कोलकाता है, क्योंकि उसके पास तो लाखों एम्प्लॉय है, हजारों सिटीज से होंगे, बट कोलकाता वालों का सिर्फ हमको डिटेल चाहिए। तो लिख देना select star from account where city equal to Kolkata, ठीक है, ये हो गया। अब क्या है यहाँ पे कि हमें आ, चलो हम लोग एक काम करते हैं इसमें कि थोड़ा सा हम लोग रेगुलर एक्सप्रेशन बोलो या फिर wildcard characters, इस पे आप काम करते हैं। मतलब कि इसको हम लोग रेगुलर एक्सप्रेशन या फिर वाइल्ड कार्ड कैरेक्टर बोलते हैं। किसको? देखो थोड़ा सा एग्जांपल लेंगे तो आपको समझ में आएगा। हम क्या चाहते हैं कि जिसका नाम ए से स्टार्ट होता है, हमको पूरा नाम नहीं पता, हमको इतना पता है कि उसका नाम ए से स्टार्ट हो रहा था, बट उसका बाद का हमको नहीं पता। तो क्या करोगे? सेलेक्ट, हमको चलो सारा कॉलम नहीं चाहिए, तो select ID comma name comma city comma email comma contact from account. ये तो सारा रिकॉर्ड दिखा दे रहा है ना, हम जो जो कॉलम बोले हैं वही कॉलम दिखा रहा, बट सारा रिकॉर्ड्स का दिखा रहा। हमें सारा रिकॉर्ड नहीं चाहिए, हमें सिर्फ वो रिकॉर्ड चाहिए जिसका नाम ए से स्टार्ट हो रहा। तो ऐसे ही करना लास्ट में वेयर, वेयर नेम लाइक, मतलब जैसे, इसको बोलते हैं वाइल्ड कार्ड। तो वेयर नेम लाइक, अब सिंगल कोट या डबल कोट आपका मन, कोई भी कोट दो। इसके अंदर में स्टार्टिंग ए से होना चाहिए तो हम ए लिख दिए। कैपिटल स्मॉल से यहाँ पे फर्क नहीं पड़ता है, आप स्मॉल ए लिखो कैपिटल ए लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। आपको पहले ही बता दिए थे कि केस सेंसिटिव नहीं होता है। तो स्टार्टिंग ए से होगा, उसके बाद का हमको नहीं पता, जहाँ नहीं पता वहाँ परसेंटेज दे दो। परसेंटेज का मतलब पता है क्या होता है? परसेंटेज का मतलब any character and any length, मैंने कोई भी कैरेक्टर हो सकता है यहाँ पे, एनी कैरेक्टर और नो कैरेक्टर, कोई कैरेक्टर नहीं भी हो सकता है, एंड एनी लेंथ, कितना भी लेंथ का, कितना भी लेंथ का मतलब जैसे आरती राउत का लेंथ कितना है, ए के बाद एक दो तीन चार, कितना भी लेंथ का हो सकता है। जैसे ये देखो छोटा सा नाम है तो इतना लेंथ का हो चाहे इतना लेंथ का हो, चाहे किसी के नाम में सिर्फ ए हो और कुछ नहीं, सिर्फ ए, तो वो भी दिखाएगा। परसेंटेज का मतलब कुछ नहीं भी हो सकता है, मतलब समझ लो सिर्फ ए। और परसेंटेज का मतलब अजय भी हो सकता है, अमरजीत भी हो सकता है, अनीशा भी हो सकता है, आरती भी हो सकता है। मतलब परसेंटेज का मतलब हमको नहीं पता, वहाँ कुछ हो या ना हो, कितना भी लेंथ का हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। सबसे पहला कैरेक्टर हमारा ए है ना, देखो पहले टोटल पाँच रिकॉर्ड था, अब चार ही रिकॉर्ड है, सबका नाम ए से स्टार्ट हो रहा है ना, ठीक है।
चलो ये तो ठीक है। हम क्या चाहते हैं
सर ओनली स्टार्ट होगा वही शो होगा अगर बीच में ऐसे वही वो भी।
कि नहीं, बीच में भी हो सकता है, बीच में भी हो सकता है। जैसे चलिए हमारे पास ये पाँच रिकॉर्ड है। टी किसका किसका बीच में है? आरती में टी है, सुरुचि नहीं है, अनिशा नहीं है, अलीशा नहीं है, अजय नहीं है। जे किसमें है? आरती आर चेक करते हैं। आरती में आर है, सुरुचि में आर है, अनिशा में आर है, अलीशा में आर नहीं है, अजय में आर है। तो आपको बीच में करना है ना, तो पहले परसेंटेज फिर आर फिर परसेंटेज। माने स्टार्टिंग में कुछ हो ना हो कोई फर्क नहीं, अगर आर से कोई स्टार्ट हो रहा वो भी दिखाएगा, क्योंकि हम परसेंटेज का मतलब क्या बोले, परसेंटेज का मतलब कुछ हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। मान लो कुछ नहीं है तो स्टार्टिंग are से हो रहा है, अगर यहाँ कुछ नहीं है तो स्टार्टिंग are से हो रहा है, और कुछ है तो बीच में आर है। ये जो परसेंटेज है लास्ट वाला, वहाँ कुछ नहीं भी हो सकता है, मतलब आर से खत्म भी हो सकता है। परसेंटेज का मतलब क्या है कि कुछ नहीं भी हो सकता है, कुछ हो भी सकता है, कोई भी कैरेक्टर। कैरेक्टर का मतलब सिर्फ अल्फाबेट नहीं, कोई sign symbol, comma, full stop, ABCD, one two three four, कुछ भी हो सकता है, वहाँ पे स्पेस भी हो सकता है। तो परसेंटेज मतलब हर चीज के लिए, सब कुछ के लिए हम परसेंटेज लगाते हैं। और एनी लेंथ, इसका मतलब देखो जिसका जिसका अंदर आर होगा दिखाएगा आर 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 आर, दो बार आर हो कोई फर्क नहीं पड़ता, आर है एक बार बीच में। हम चाहते हैं किसका खत्म हो रहा है, तो आप चाहो तो सिर्फ एक ही कैरेक्टर नहीं, एक से ज्यादा भी लिख सकते हो। हम चाहते हैं कि जिसका जिसका राउत से खत्म हो रहा है हमको वो चाहिए, या फिर जिसका नाम आरती से स्टार्ट हो रहा है, टाइटल हमको नहीं पता लेकिन नाम पूरा पूरा आरती होना चाहिए, सिर्फ ए नहीं। परसेंटेज एंटर करो, आ रहा ना आरती राउत, बाद में हमको नहीं पता, नाम आरती होना चाहिए, सिर्फ आरती लिखो, एक भी नहीं दिखाएगा। इसका मतलब हम वाइल्ड कार्ड यहाँ पे कहाँ यूज कर रहे हैं, परसेंटेज वगैरह कुछ भी हम लिख दिया कि एकदम एग्जैक्ट आरती होना चाहिए, आरती होगा तभी दिखाओ। तो आरती तो कोई नहीं है भाई, ये तो आरती राउत है, आरती तो नहीं है। हम चाहते हैं नाम स्टार्टिंग का फर्स्ट नेम आरती होना चाहिए, बाद में टाइटल कुमारी हो, एबीसीडी हो, कोई भी हो, हमको फर्क नहीं पड़ता है। तो परसेंटेज का मतलब क्या समझ में आ रहा है, कोई भी कैरेक्टर, अगर किसी का नाम सिर्फ आरती रहता है तो भी इसमें दिखाएगा, क्योंकि आरती के बाद कुछ नहीं होगा तो भी चलेगा, कुछ होगा तो भी चलेगा। ये परसेंटेज है। चलो हम यहाँ पे दिखा दिया। हमको इसमें से सारा रिकॉर्ड नहीं चाहिए, हमको क्या चाहिए, जिसका फर्स्ट लेटर ए होना चाहिए, सेकंड हमको नहीं पता, तीसरा आई होना चाहिए। देखो अनीशा में पहला तीसरा आई है, अलीसा में पहला तीसरा आई है, दूसरा दूसरा दोनों का अलग है। इसमें देखो फर्स्ट ए है लेकिन तीसरा आई नहीं है, इसमें फर्स्ट ए है लेकिन तीसरा आई नहीं है। हम क्या चेक करना चाहते हैं, Where name like single या डबल कोट के अंदर में कि पहला ए होना चाहिए, दूसरा नहीं पता तो वहाँ अंडरस्कोर, जहाँ नहीं पता वहाँ अंडरस्कोर, तीसरा हमको पता है आई, उसके बाद परसेंटेज दे दो, उसके बाद कुछ भी रहे। आ रहा समझ में? अनीशा भी, अलीशा भी दिखा रहा। अंडरस्कोर का मतलब देखो क्या होता है, बस दो ही चीज समझना है, परसेंटेज और अंडरस्कोर, और कुछ नहीं समझना है यहाँ पे। परसेंटेज का मतलब no character, any character, no length, any length. आया समझ में? जीरो लेंथ का भी हो सकता है, लाखों लेंथ का भी हो सकता है, कोई कैरेक्टर हो भी नहीं सकता है और कैरेक्टर हो भी सकता है। और अंडरस्कोर का मतलब क्या है? सिंगल कैरेक्टर, एनी कैरेक्टर। एक अंडरस्कोर का मतलब एक कैरेक्टर का होना चाहिए, लेकिन कैरेक्टर वो कोई भी हो सकता है, वो एबीसीडी भी हो सकता है, एक्स वाई जेड भी हो सकता है, कॉमा हो सकता है, फुल स्टॉप हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। देखिए यहाँ पे एन था तो यहाँ पे एल था, यहाँ एन रहे, एल रहे, एबीसीडी रहे, कॉमा रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर हम लोग अमीषा करते हैं, अमीषा पटेल ए एम आई, तो वो भी दिखाता है ए एम आई, माने एक अंडरस्कोर मतलब एक ही कैरेक्टर, और परसेंटेज का मतलब नो कैरेक्टर भी हो सकता है, कोई भी कैरेक्टर हो सकता है, लेकिन एक अंडरस्कोर का मतलब नो कैरेक्टर नहीं हो सकता है, एक कैरेक्टर तो होना ही होगा, एक ही कैरेक्टर, कम से कम एक कैरेक्टर, ज्यादा से ज्यादा एक कैरेक्टर, लेकिन कौन सा कैरेक्टर वो कुछ भी रहे, लेकिन कम से कम और ज्यादा से ज्यादा एक कैरेक्टर। चलो हमको अगर क्या चाहिए यहाँ पे कि स्टार्टिंग ए से होना चाहिए और खत्म एच से होना चाहिए। तो स्टार्टिंग ए से, बीच में कुछ भी, लास्ट में एच। देखो एच के बाद कुछ लिखे हैं, नहीं लिखे हैं, मतलब खत्म एच से होना चाहिए। है ना आरती राउत? ठीक है, हम चाहे कि खत्म एच से होना चाहिए, तो एच से देखो दो खत्म हो रहा है, आरती राउत, सुरुचि सिंह। देखो आरती राउत, सुरुचि सिंह दोनों एच से खत्म हो रहा ना, जिसका जिसका एच से खत्म हो रहा वो आओ, या जिसका जिसका लास्ट में सिंह है वो आओ। तो percentage S I N G H, मतलब कुछ भी रहे कुछ ना भी रहे, लास्ट में सिंह से खत्म हो रहा है, ये खत्म हो रहा सिंह से। बोले समझ में आया सबको ये लाइक वाला?
Yes.
Yes sir.
हाँ सर।
ठीक है, तो ये तो रिट्रीव करने हुआ हम लोगों का कि हमें सारा रिकॉर्ड नहीं चाहिए, हमें क्या करना है कि जिसका जिसका जीमेल में आईडी हमको सिर्फ वो चाहिए।
Where email equal to single quote में परसेंटेज, सॉरी सिंगल कोट में परसेंटेज, और उसके बाद क्योंकि जिसका ईमेल के लास्ट में अगर जीमेल होना चाहिए तो यही चेक करेंगे ना, मैंने खत्म इससे होना चाहिए, तो वेयर ईमेल इक्वल टू लिख दिया, सॉरी गलत लिख दिया, ईमेल इक्वल टू नहीं, इक्वल टू का मतलब क्या हो गया, एग्जैक्ट यही खोजो जिसका इसका ईमेल होगा। लाइक लिखना है ना हम लोगों को, मतलब इसके जैसा लाइक, देखो सबका तो जीमेल ही था, ठीक है। हम चाहते हैं जिसका सिटी के से स्टार्ट होता हो, वेयर सिटी इक्वल टू लिख दोगे ना तो जो लिखोगे एकदम एग्जैक्ट वही खोजेगा, और लाइक लिख दोगे तो फिर रेगुलर एक्सप्रेशन कि स्टार्टिंग केस होना चाहिए, बाद में नहीं पता। तो देखो कोलकाता भी है, कानपुर भी है, स्टार्टिंग कैसे हो रहा है, ठीक है। चलो ये हुआ, हम लोग का इन हो चुका है, नॉट इन हो चुका है, बिटवीन भी हो चुका है, लास्ट बताए थे where ID between three and five, तो including three and five, less than greater than कर देते हैं। चलो where ID less than equal to three, तो सिर्फ वन और टू दिखा रहा है, क्यों? क्योंकि टोटल कितना था, एक दो चार पाँच छः। अब कर दो where ID greater than three, तो देखो चार पाँच छः तीनों दिखा रहा है, तो यहाँ लेस देन ग्रेटर देन सारा काम करता है, ठीक है। अब हमको क्या करना है कि चलो ये हो गया, हम्म, और इसमें क्या कर सकते हैं,
सर
हम्म बोलिए।
तो इसमें एक सैलरी का कॉलम ऐड करके
ठीक है चलो ऐड कर देते हैं,
हाईएस्ट सैलरी कर सकते हैं।
एकदम कर सकते हैं, वही सब तो मेन है, वही सब तो अभी आएगा, अभी तो बस बेसिक बता रहे हैं हम। चलो इसमें सैलरी नहीं था ना, चलो सैलरी करते हैं ऐड। हमको कहाँ पे सैलरी ऐड करना है, तो ID name gender date of email contact city, city के बाद तो क्या करना होगा बोलो, जल्दी बोलो, टाइम नहीं है, छोड़ दो।
Insert into account.
इंसर्ट कहाँ से हो जाएगा, पहले कॉलम ऐड कीजिए, पहले कॉलम है ही नहीं तो इंसर्ट कहाँ से कर देंगे salary.
तो इंसर्ट।
Table account
Alter table account add column salary,
add column salary after
लो मान लीजिए पाँच डिजिट में है, निन्यानवे, छह डिजिट कर देते हैं, छः दो आठ, आठ डिजिट पॉइंट के बाद दो digit after City, city, चलो ऐड हो गया।
after.
डेस्क अकाउंट आ चुका है सिटी के बाद सैलरी। सबका सैलरी क्या होगा? कुछ नहीं होगा, जीरो होगा, क्योंकि हम लोग तो बाद में ऐड किए हैं ना। सेलेक्ट स्टार फ्रॉम अकाउंट, देखो सबका नल है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट तो नल था ना ये सैलरी, देखो डिफॉल्ट में नल था। अब सबका सैलरी पुट करो, हमको सबका सैलरी बराबर रख देना है पंद्रह हजार, बाद में चेंज करेंगे। तो update account set salary equal to पंद्रह हजार चार सौ सड़सठ रुपया पॉइंट पचास पैसा सेमी कोलन। तो सबका सैलरी चेंज कर देगा ये, देखो सबका सैलरी उतना ही हो गया। थोड़ा ना कंडीशन लेगा तो सबका हो जाएगा। अपडेट सैलरी इक्वल टू बाईस हजार पाँच सौ where ID equal to one, ठीक है। उसके बाद सैलरी सड़सठ हजार आठ सौ नब्बे पॉइंट बाईस पैसा where ID equal to five, salary equal to बारह हजार पाँच सौ अड़सठ पच्चीस पैसा where ID equal to six, ठीक है। Select star from account, salary change हो गया ना जिसका ऐसा किए थे हम लोग, दो आदमी का सेम है, चलो ठीक है। मैथमेटिकल फंक्शन पहले हम लोग पढ़ेंगे, तब वो सब काम करेंगे हम लोग, ठीक है। किसका सैलरी सबसे ज्यादा हाई है, किसका सबसे लो है। अभी थोड़ा सा सेलेक्ट वाला बेसिक फंडा हम बता देते हैं, और आज कुछ फंक्शंस भी दिखा देंगे आप लोगों को जो घर में आज प्रैक्टिस कर लेना होगा वो सब सारा फंक्शंस। उसके बाद कल से हम लोग पूरा लाइक जैसे प्रोजेक्ट पे काम करते हैं वैसे ही काम करेंगे। प्रोजेक्ट मतलब कि जैसे अभी जो पूछी कि जिसका सबसे ज़्यादा सैलरी है वो हमको चाहिए, टोटल सैलरी हम लोग कितना पे कर रहे हैं, कंपनी का टोटल सैलरी कितना खर्चा हो रहा है महीने का, ठीक है। किसका डेट ऑफ बर्थ, मतलब हम देखेंगे कि किसका पैंतीस साल से ज़्यादा एज हो चुका है उसका हमको लिस्ट चाहिए, कौन पचास साल से ऊपर हो चुका है उसको रिटायर होने वाला है उसका हमको एज चाहिए, ठीक है। तीस साल से नीचे वाले बंदे कितने लोग हमारे पास काम कर रहे हैं, कौन सा एम्प्लॉई का वैकेंसी हमारे पास बीस साल पहले, मतलब अगर बोल दिया जाए उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था, तो यहाँ से चेक कर लेंगे अकाउंट क्रिएशन डेट से, ठीक है। तो यही सब बताएंगे हम, कौन एम्प्लॉई कितना प्रोडक्ट बेचा है, उसका मंथली ट्रांजैक्शन कितना हुआ है, कितना का टारगेट पूरा किया है, अब इसी पे काम करना है। तो दो तीन दिन यही सब काम चलेगा, फिर उसके बाद स्किल खत्म। बहुत कुछ थोड़ी ना है, चलेगा। मतलब आज तो नौ तारीख है ना, हो सकता है कि मैक्सिमम बीस तारीख तक चले या मिनिमम पंद्रह तारीख तक, लेकिन चलेगा अभी। तो चलो ये तो बेसिक ऑपरेशंस हो गया कि हम लोग अपडेट वगैरह सीख लिए हैं, कैसे वैल्यू अपडेट करते हैं। चलो डिलीट करते हैं। एक क्या होता है ट्रंकेट, ट्रंकेट table account, ये क्या कर देगा? अकाउंट टेबल का अंदर का डेटा सबको खत्म कर देगा, ठीक है। लेकिन हमको इस सबको खत्म कर देगा एक साथ। और दूसरा तरीका क्या है? Delete from account semicolon, ये भी खत्म कर देगा। मतलब ट्रंकेट से भी सारा रो खत्म, मतलब वैल्यू पे काम होता है, ठीक है। और delete from account ये भी सारा वैल्यू खत्म। अगर कंडीशन नहीं दे रहे तो, अगर कंडीशन दे देंगे तो where ID equal to six है ना, वन रो अफेक्टेड। अब देखो आईडी सिक्स डिलीट हो चुका है, ठीक है। तो ये था डिलीट के लिए कि कंडीशन देना होगा, तो हम लोग वेयर कंडीशन देख लिया हम लोग, ठीक है। अच्छा अभी नहीं, अभी तो हमारा फॉरेन की वगैरह भी बाकी है, ठीक है। अभी हमारा फॉरेन की वगैरह बाकी है, अभी आपको फॉरेन की सिखाना है, फॉरेन की क्या होता है, कैसे काम करते हैं हम लोग। अभी ज्वाइनिंग वगैरह बहुत सारी चीज बाकी है। चलो ठीक है, तो ये तो हमारा सिलेक्शन से रिलेटेड हुआ कि सेलेक्ट करना है, कौन सा कॉलम करना है, क्या क्या करना है, ये आप लोग को समझ में आ गया। कि आपको डेट ऑफ बर्थ चाहिए, ग्रेटर देन कोई डेट ऑफ बर्थ लिख देना, जो उससे बड़ा है वो दिखाएगा। इसमें उन्नीस सौ नब्बे, पंचानवे, पंचानवे, दो हज़ार एक। हम चाहते हैं दो हज़ार, उन्नीस सौ पंचानवे तीसरा महीना छठा महीना। हम चाहते हैं उन्नीस सौ पंचानवे एक जनवरी से ऊपर जिसका इसका डेट ऑफ बर्थ है सिर्फ उसका दिखाओ। तो select star from account where date of birth greater than equal to, यहाँ पे क्या कर दिए उन्नीस सौ पंचानवे एक तारीख मैंने जनवरी और पहला महीना, तो तीन का दिखा रहा ना, उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ पंचानवे, दो हज़ार एक। Date of birth greater than equal to, तो डेट टाइम में भी हमारा ऑपरेटर काम कर रहा है ना, greater than less than between भी कर सकते हो कि इस डेट से इस डेट के बीच में जो जो एम्प्लॉई है हमको उसका डिटेल चाहिए, ठीक है। तो सेलेक्ट करने में फिलहाल के लिए बेसिक यही है कि आपको कौन सा कॉलम चाहिए, where condition, where clause, city में लाइक कर दिए, जैसे था ना लाइक, आपको रेगुलर एक्सप्रेशन बोलो आप या वाइल्ड कार्ड कैरेक्टर बोलो, ये हो गया आपका। लेस देन ग्रेटर देन समझ में आ गया, नंबर के ऊपर में कैसे काम होता है, इन नॉट इन बिटवीन, ये सब आपको समझ में आ चुका है, लाइक समझ में आ गया, ठीक है। हाँ, अब होता है ऑर्डर बाय ग्रुप बाय, तो ग्रुप बाय हम कल बताएँगे, मतलब जब वो सेल्स वाला बताएँगे ना तब ग्रुप बाय बताएँगे। एक होता है ऑर्डर बाय, ऑर्डर बाय का मतलब, चलो पहले इसमें हम प्रिंट करते हैं। ऑर्डर में मतलब असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्टिंग करना। चलो ये हो गया, फिर इसमें इंसर्ट करते हैं।
तो इंसर्ट इनटू अकाउंट, अकाउंट में कौन सा कॉलम में, तो हमें नेम में इंसर्ट करना है, जेंडर इंसर्ट करना है, डेट ऑफ बर्थ इंसर्ट करना है, email, contact, city, salary, values. चलो तो नेम में क्या डाल देते हैं, अंजनी कुमार सिंह। दूसरा क्या है, जेंडर है, मेल। तीसरा क्या है, डेट ऑफ बर्थ उन्नीस सौ इक्यानवे बारहवां महीना छह तारीख, ठीक है। इसके बाद email ID Anjani at the rate Outlook dot com. Contact number तो नंबर था। सिटी न्यू दिल्ली, सैलरी इतना, सेमीकोलन, ठीक है। एक और इंसर्ट करते हैं, इंसर्ट इनटू अकाउंट इतना, वैल्यूज, सैलरी इतना, पॉइंट इतना, पटना हो गया, और रोशनी तिरानवे बारहवा महीना चार तारीख, फीमेल रोशनी कुमारी, एंटर। चलो एक और एंटर हो गया। उसके बाद फिर से डालते हैं अनीशा कुमारी। अनीशा मान लो दो आदमी का नाम सेम है, ठीक है, नाम सेम हो सकता है दो आदमी का। उन्नीस सौ अंठानवे बारह तारीख, बारहवां महीना दो तारीख, अनीशा, उसका अनीशा का जीमेल था, इसका आउटलुक है, ठीक है।
रांची, चलो इतना हो गया। और क्या डुप्लीकेट एंट्री, अच्छा मोबाइल नंबर फिर से सेम हो गया, हो गया। अब चलो सेलेक्ट स्टार फ्रॉम अकाउंट, चलो इतना डेटा है हमारे पास। हमको क्या करना है इसमें कि सॉर्टिंग करना है। पहले आरती दिखा रहा है, फिर सुरुचि दिखा रहा है, हम चाहते हैं अल्फाबेटिकली सॉर्ट हो जाए। तो select star from account order by, order by का मतलब क्या होता है? सॉर्टिंग करना है। तो ऑर्डर बाय नेम एंटर करो, तो बाय डिफॉल्ट ये असेंडिंग ऑर्डर में दिखाएगा। पहले अलीशा दिखा रहा है, फिर अनीशा कुमारी, अनीशा कुमारी, अंजलि कुमारी सिंह, अंजनी कुमार सिंह, आरती राउत, रोशनी कुमारी, सुरुचि सिंह, इतना दिखा रहा है। अब है कि अनीशा दो बार है, तो पहले चार क्यों दिखा रहा है, बाद में दस क्यों दिखा रहा है? तो इसका रूल याद रखना कि हम तो किए हैं कि नाम के हिसाब से दिखाओ असेंडिंग ऑर्डर में, तो अगर किसी का नाम सेम हो गया तो डेटा सबसे पहले कौन एंटर हुआ था? पहले अनीशा हुआ था चार, उसके बाद में ये हुआ था, है समझ में? तो जो पहले हुआ तो पहले दिखाएगा, जो बाद में हुआ तो बाद में दिखाएगा, ठीक है। अगर हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में चाहिए तो, तो order by name space DESC, अगर डीईएससी लगा दोगे तो डिसेंडिंग में दिखाएगा, और डीईएससी नहीं लगाओगे तो असेंडिंग में दिखाएगा। देखो डिसेंडिंग में दिखा रहा है। तो डिसेंडिंग में भी अगर किसी का नाम सेम हो गया तो जो पहले एंट्री हुआ तो पहले दिखाएगा, जो बाद में एंट्री हुआ बाद में दिखाएगा। मान लो कि अगर कभी ऐसा सिचुएशन है कि अगर नाम मैच कर जाता है तो सिटी के हिसाब से दिखाओ, नहीं नाम मैच कर गया तो सैलरी के हिसाब से दिखाओ। तो order by name comma salary, दो कंडीशन दे दी हम लोग। तो कॉमा देने का मतलब क्या हुआ कि पहले वो नाम के हिसाब से करेगा, अगर सबका नाम डिफरेंट हुआ तब तो यहाँ तक हो जाएगा ही नहीं। अगर किसी का नाम सेम हो गया तब उन लोगों के लिए सिर्फ वो, सिर्फ उन लोगों के लिए, सबके लिए नहीं, जिसका नाम सेम हुआ है उसके लिए फिर वो सैलरी देखेगा। तो देखो अनीशा, अनीशा, अनीशा का सैलरी कितना था पंद्रह और ये पैंतालीस, तो हम तो सिर्फ सैलरी लिखे हैं तो बाय डिफॉल्ट असेंडिंग ऑर्डर में दिखाता है। तो सैलरी को डीईएससी कर दो। अब देखो तो अनीशा, अनीशा पहले पैंतालीस हजार दिखा रहा, फिर पंद्रह हजार, नाम भी डिसेंडिंग कर दो, नेम डिसेंडिंग और सैलरी भी डिसेंडिंग।
तो नेम में पहले सुरुचि दिखा रहा, फिर रोशनी, फिर आरती, अंजलि, अंजनी, अनीशा अनीशा। अब ये जो अनीशा देखो दो बार है। अब दो बार में पहले ज़्यादा सैलरी वाला दिखा रहा है, फिर कम सैलरी दिखा रहा है। क्योंकि हम डिसेंडिंग किया है ना, और सैलरी डिसेंडिंग मत करो तो। नाम डिसेंडिंग करो, सैलरी नॉर्मल रखो। तो नाम में डिसेंडिंग में दिखा रहा है और सैलरी में पहले पंद्रह हज़ार, फिर पैंतालीस हज़ार। ये आप लोगों का ऑर्डर बाय भी हो चुका है। ग्रुप बाई जब सेल्स का कुछ दिखाएँगे ना, उसमें होगा ग्रुप बाई। ग्रुप बाई होता है काउंट वगैरह करने के लिए, ठीक है? तो ऑर्डर बाई हो गया आप लोगों को असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में अगर आपको सजाना है तो। या फिर आप इसको ऐसे भी कर सकते हो कि order by name comma ID, क्योंकि आईडी तो सबका यूनिक ही होगा, वो सेम होगा नहीं। तीन तीन चीज़ लगा सकते हो कि order by name comma salary comma ID, तीन चीज़, चार चीज़, पाँच पाँच चीज़ लगा दो, छह छह चीज़ लगा दो। हो सकता है नाम सेम हो गया तो तो सैलरी चेक करो, हो सकता है सैलरी भी चेक हो गया तो सेम कर गया तो सिटी चेक करो, हो सकता है सिटी भी मैच कर गया तो तो भाई डेट ऑफ़ बर्थ चेक कर लो, कहीं गलती से वो भी मैच कर गया तो। तो ईमेल आईडी या कॉन्टैक्ट या आईडी ये तो मैच नहीं करेगा ना, क्योंकि ईमेल यूनिक था, कॉन्टैक्ट यूनिक था, आईडी यूनिक था, ये तो मैच नहीं करेगा ना, ठीक है। तो चलो ये हम लोग का हो गया, ठीक है। तो अब इसके बाद ये हमारा थोड़ा बहुत बेसिक ऑपरेशंस था। अब हमारा क्या है, अब है टॉपिक फॉरेन की। फॉरेन की है, ठीक है। फॉरेन की क्या होता है, इसका काम क्या है, देखो फॉरेन की क्या होता है ना कि we make a table depend on another table. हम लोग किसी एक टेबल को ना दूसरे टेबल पे डिपेंड करना चाहते हैं, उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, उसके लिए हम लोग फॉरेन की लगाते हैं। जैसे एग्जांपल, तो एक काम करते हैं, आज का तो खैर हम लोग थोड़ा सा लेट से स्टार्ट किए हैं, ठीक है, तो स्टार्ट लेट से किए हैं बट खत्म हमको टाइम पे ही करना होगा। तो अगर फॉरेन की आज हम बताते हैं तो शायद प्रॉब्लम हो जाएगा, जल्दी खत्म नहीं हो पाएगा और हड़बड़ी में ठीक से समझा नहीं पाएँगे, इसीलिए फॉरेन की का टॉपिक हम लोग कल करते हैं, ठीक है। आज के लिए इतना ही। अभी तक जितना दिए हैं इतना तो आप लोग को प्रैक्टिस करने के लिए एनफ है फिलहाल अभी तक। तो कल हम लोग कनेक्ट होते हैं नेक्स्ट, कल हमारा क्लास चलेगा फॉरेन की से रिलेटेड, ठीक है। चलो हो गया, कल मिलते हैं।
Thank you sir.